Hello everyone, welcome to True IAS and PCS. हम लोग बात करते हैं दिल्ली सल्तनत में आगे, और क्योंकि हमारी NCERT है तो ये हमें डिटेल में तो सारे रूलर्स के बारे में नहीं बता सकता, ये वाली बात मैंने आपको पहले लेक्चर में क्लियर कर दी थी। थोड़ी सी झलक अब ये चैप्टर हमें दिल्ली सल्तनत के टाइम पे जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर इवॉल्व हुआ उसके बारे में देने जा रहा है। तो चलो हम कुछ स्ट्रक्चर्स के बारे में जानते हैं। कुव्वत अल इस्लाम की मस्जिद, मॉस्क और minaret की नाम याद रखना, कुव्वत अल इस्लाम। इसको बिल्ड करा गया था during the last decade of the twelfth century, बारहवीं शताब्दी के अंत वाले डिकेड में। ये एक कॉन्ग्रीगेशनल मॉस्क था। जब भी किसी चीज़ का उद्घाटन होता है एक प्रकार से उसको कहते हैं कॉन्ग्रीगेशन। जब पहली सिटी बिल्ड करी गई थी दिल्ली सुल्तान्स के द्वारा, उसमें मतलब एक प्रकार से सबसे पहला मस्जिद हमें यही देखने को मिलता है। और इसको डिस्क्राइब करा गया है क्रॉनिकल्स में, अलग-अलग हिस्टोरियंस ने जो भी अपने इतिहास के पन्नों में इसको डिस्क्राइब करा है एज दिल्ली आयकुना। अगर आप हिस्ट्री में ज़्यादातर एग्जाम्स जो होते हैं ना, स्टेट पीएससी वगैरह, बीपीएससी वगैरह, ये सब, वो ज़्यादातर इसी शब्द के दीवाने होते हैं, दिल्ली आयकुना। एक बात मैं आपको बता दूं, यूपीएससी में जितना कम, जितना कम दिल्ली सल्तनत के बारे में, मुगल एम्पायर के बारे में, भक्ति सूफी के बारे में मतलब पूछा जाता है, मैं जितने कम की बात करूँ कि जितने कम क्वेश्चन आपको यूपीएससी में देखने को मिलते हैं ना, उतने ही ज्यादा अमाउंट के क्वेश्चंस ना आपको स्टेट पीएससी में देखने को मिलते हैं। तो आप इसको उस लिहाज से पढ़ना कि आपको सब कुछ पता होना चाहिए। और मैं ना प्रीलिम्स को तो पहली बात है देखता भी नहीं हूँ, मेरे दिमाग में ये रहता है चलो भाई प्रीलिम्स तो करके जाना ही है, वो मेरी ड्यूटी है कि मुझे सब कुछ पढ़ना है। अगर एक किताब में सब कुछ दे रखा है तो उस राइटर के नाम से लेकर लास्ट जो उसका गत्ता होगा मुझे सब कुछ पता होना चाहिए उस, उसके बारे में। किताब को ऐसे पढ़ा जाता है। लेकिन मेंस में अगर एक भी क्वेश्चन आ गया ना तो ऊपर ऊपर से नॉलेज तो हल्की फुल्की हर कोई जानता है, तो इतनी तो हर कोई लिख लेगा कि यूपीएससी का जो मेंस लिख रहा है तो इतनी नॉलेज हर कोई लिख लेगा। लेकिन ठोस फैक्ट्स, ठोस आर्किटेक्चर के नाम, प्रॉपर किसके टाइम पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई, प्रॉपर किसके टाइम पे कंस्ट्रक्शन खत्म हुई, ये कैसे बताओगे, ये कैसे बताओगे? और यही तो वो अपॉर्चुनिटी थी जहां पर लीड ले सकते थे इंटरव्यू कॉल आने की या फिर अपनी पीडीएफ में डिजायर्ड रैंक में अपना लिस्ट में नाम लाने की, वो अपॉर्चुनिटी मिस कर दी। घुमा फिरा के बात वहीं अटक जाती है ऐसी चीजों में कि दोबारा अटेम्प्ट तो देना ही पड़ेगा।
ओल्ड सिटी। इस मस्जिद को बड़ा करा गया था साइज में, मतलब आ, आप ऐसा कह सकते हो कि चार चांद लगाए गए इल्तुतमिश के द्वारा और अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। और जो मीनार जो बिल्ड करी गई वो दो सुल्तान ने बिल्ड करी, कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश। इससे इतने तरीके के क्वेश्चन आप खुद बना सकते हो अगर आप एग्जामिनर की तरह सोचो तो, कि कुवत, कुवत अल इस्लाम की जो मस्जिद है, जो उसका मीनार है, उसमें दिल्ली के कौन-कौन से निम्नलिखित सुल्तान इन्वॉल्व थे। Which among the following sultan were involved in the construction of the Quwwat al Islam mosque over various decades and over various centuries. अब वो आपको सात नाम दे दे और एक ऑप्शन हो जिसमें यही चार नाम जो है आंसर हो, तो आपको पता तो होना चाहिए ना, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक और, अ, हाँ इल्तुतमिश मतलब वही। या फिर क्वेश्चन और बन सकता है कि मीनार को किसने बिल्ड करा कुव्वत अल इस्लाम की मॉस्क के पास। जब ये मॉस्क बनाई गई तो इसका साइज किस किस दो दिल्ली सुल्तानों ने बढ़ाया, इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी। इल्तुतमिश ने मीनार भी बिल्ड करी थी। इनमें से कौन सा ऐसा, कौन सा ऐसा दिल्ली सुल्तान था, दिल्ली का सुल्तान था जिसने ना केवल मॉस्क को एनलार्ज करा बल्कि मीनार भी बनवाई, तो उसका आंसर है इल्तुतमिश। अब निकलेगा ये इसी से, और आप सोचोगे कि एग्जाम के बाद अगले साल के लिए मैं कोई स्टैंडर्ड सोर्स उठा लूं बाजार में जाकर, पूनम दलाल दहिया टाइप से कॉम्प्रिहेंसिव बुक, उससे काम नहीं बनेगा, पहले फाउंडेशन तो बिल्ड कर लो। और यार ये जो डायग्राम और ये जो चीजें दे रखी होती है ना, इनकी ना इज्जत करना सीखो आप, इनकी आप बहुत अच्छे से इज्जत करना सीखो। एनसीईआरटी पागल नहीं है, और यूपीएससी जब क्वेश्चन बनाएगा तो उसको ये नजर आएगा कि आधा पेज अगर किसी चीज ने किसी इंफॉर्मेशन प्लस कलरफुल इमेज ने अगर ऑक्यूपाई करके रखा हुआ है तो भैया उसका एक कोई महत्व है। द मस्जिद, मॉस्क को हम लोग अरेबिक शब्दों में मस्जिद भी बोलते हैं। लिटरली ये एक ऐसी जगह होती है जहां पर मुस्लिम भक्त जो होते हैं वो अल्लाह के सामने झुकते हैं। कॉन्ग्रीगेशनल मॉस्क जो होते हैं जहां पर सब लोग बैठकर नमाज करते हैं, फ्राइडे की जुम्मा की नमाज करते हैं, मस्जिद आए जामी या फिर जामा मस्जिद जिसको कहते हैं, दिल्ली में, दिल्ली के अंदर है जामा मस्जिद एक, यहां पर मुस्लिम्स अपनी प्रेयर रीड करते हैं नमाज साथ में। जो मेंबर्स होते हैं उस मस्जिद के जहां पर सब लोग ये नमाज करते हैं, वो एक लीडर को चुनते हैं, मेल लीडर जनरली जो होता है इमाम, ताकि प्रेयर्स को रिसाइट करा जा सके पांच टाइम डेली।
और जब प्रेयर होने वाली होती है तो आवाज़ लगाई जाती है, हर एक नमाज से पहले ना आवाज़ लगाई जाती है स्पीकर पर, जो कि कोई भी मुसलमान कहीं पर भी हो तो एक्टिविटी अपनी सारी हॉल्ट करके अगर वो नमाज की स्थिति में बैठ सकता है तो रेडी हो जाए, नहीं तो वो साइलेंस में आ जाए, अपने सारे एक्शंस को मोशन से रेस्ट में ले आए, जिसको कहा जाता है इस सरमन को कि आपको इमाम पुकार रहे हैं, उन्होंने दरख्वास्त आपको दे दी है कि अल्लाह को नमाज देना, प्रेयर करना शुरू होने वाला है अगले पांच मिनट में, अगले तीन मिनट में। इसको कहते हैं खुतबा। हर नमाज से पहले खुतबा होती है, यानी कि सरमन। जैसे नॉर्मल मैं बात बताऊं, इसको एक रिलेट करके मैं बताता हूं प्यारे तरीके से। चौबीस अक्टूबर को दिवाली है हम सबके घर में, शाम की पूजा हो रही है, आप इंटरेस्टेड हो पटाखे वगैरह फोड़ने में, इधर उधर आप घूम रहे हो, या फिर आप दो मिनट के लिए कहीं मिठाई लेने निकल गए थे, वहां पर कहीं दोस्त मिल गया, बातें करने लग गए, तो घर वालों के जो आपके पास फोन आ रहे हैं ना कि फटाफट जो तुम भी हो तुम आ जाओ, और राहुल को भी फोन लगा दो, उसको भी फोन लगा दो, उसको भी वहां से लेते आना, साढ़े सात बजे का मुहूर्त है, पूजा स्टार्ट होने वाली है। यही हमारे लिए एक प्रकार से खुतबा है। और जो पूजा स्टार्ट होगी वो नमाज है। बस नाम में क्या रखा है, धर्म में क्या रखा है, बात तो एक ही है। अल्लाह को पूछ लो, किसी को भी पूछ लो, ब्लेसिंग तो एक ऐसी चीज है जहां से मिले वहां से लपेट लेनी चाहिए। ड्यूरिंग प्रेयर मुस्लिम ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इंडिया के अंदर स्पेशली मैं बताऊंगा, मुस्लिम ना जब नमाज करते हैं वो मक, मक्का को फेस करते हुए करते हैं। मक्का मदीना आपने सुना होगा, हज करने मुस्लिम जाते हैं, हर मुस्लिम को जिंदगी में एक बार जाना चाहिए वहां पे, ऐसा माना जाता है इस्लाम धर्म में। और इंडिया में या दूसरी एशियन कंट्रीज या कहीं पर भी मक्का जाने के लिए वेरियस सरकारें अपनी जनता को जो कि मुस्लिम पॉपुलेशन है उनके लिए सब्सिडीज भी प्रोवाइड करती है ट्रैवल पे, कि जब वो हज की यात्रा पे जाते हैं। हिंदुस्तान के अंदर ये वेस्ट डायरेक्शन होती है, तो यानी कि आप समझ जाना नमाज की दिशा और एक मुसलमान का चेहरा जिस डायरेक्शन में नमाज करने के लिए बैठता है वो हमेशा वेस्टर्न साइड होती है, जिसको बोला जाता है अरेबिक में किबला। और भी बड़ी सारी मॉस्क है। मोहम्मद तुगलक ने एक, एक मॉस्क बनवाई थी, बेगमपुरी मॉस्क। ये मॉ ये मेन मॉस्क थी जहांपनाह में। जहांपनाह का मतलब होता है सेंचुरी ऑफ द वर्ल्ड, जो कि इसकी नई कैपिटल थी दिल्ली, दिल्ली में। और मैंने दिखाया भी था, अगर किसी को ये डाउट हो, ये दिल्ली क्या, ये जहांपनाह क्या, ये दिल्ली है कोना क्या, ये सीरी क्या, तो ये मैप मैंने आपके साथ शेयर कर रहा था, ये रहा सिरी जहांपना दिल्ली आइकोना टुगेदर दिल्ली। आज के टाइम में पुरानी दिल्ली का हिस्सा है ये। ये आपकी बेगमपुरी मॉस्क। दिल्ली के सुल्तानों ने बड़े सारी मस्जिदें बिल्ड करवाई पूरी सिटीज में, ना कि सिर्फ जहां पर उनकी कैपिटल थी वहां पर, बल्कि पूरे सब कॉन्टिनेंट में। ये डेमोन्स्ट्रेट ये करता है कि ये अपने आप को, ऑब्वियसली बात है, इस्लाम के भक्त थे, फॉलोअर्स थे, तो अपने आप को इस्लाम का प्रोटेक्टर और मुस्लिम्स का प्रोटेक्टर मानते थे, तभी ये मॉस्क मस्जिद वगैरह ये बिल्ड करवाई। मॉस्क ना एक सेंस ऑफ कम्युनिटी का एक चिन्ह होता है, एक सिंबल होता है कि जो इस्लाम के बिलीवर्स हैं वो सारे के सारे भक्त लोग एक जगह आए और अल्लाह के सामने अपनी प्रेयर्स कर सकते हैं, सबको कॉमन, सब लोग कॉमन तरीके से अल्लाह को पुकार सकते हैं, उनका, उनके सामने सजदा कर सकते हैं। सजदा का मतलब होता है झुकना, जिनकी सबकी एक common system of belief and common code of conduct होता है। और ये चीज इस्लाम में इंपॉर्टेंट मानी जाती है कि आइडिया ऑफ कम्युनिटी, आपको पता होगा इस्लाम जो है भाईचारे की बहुत बात करता है, ब्रदरहुड, फ्रेटर्निटी काफी ज्यादा स्ट्रांग रहती है सिखिज्म रिलीजन में और इस्लाम में। सरदार भाई सरदार भाई के बहुत काम आता है, मुसलमान मुसलमान भाई के बहुत काम आता है। जरूरी नहीं कि वो एक दूसरे को जानते हो, कुछ भी जानते हो। They are protector of themselves, मतलब, uh, there, uh, uh, community brothers also. साथ में बैठ के खाना भी खाया जाता है, भले ही आप शक्लें जो है वो जानो चाहे ना जानो। और आशिमा ये चीज़ आपको पता होगी, कम्युनिटी किचन और साथ में बैठने, बैठ के खाने का कंसेप्ट गुरुजी के बड़े मंदिर में भी होता है, या गुरुजी के जहां पर भी आश्रम है वहां पर भी होता है। आप शक्ल देखकर नहीं बैठते वहां पर कि नहीं ये तो दंत पकौड़ी सी है, इसके साथ क्यों खाऊंगा मैं। सिकंदर लोधी के टाइम पर इसके मिनिस्टर ने बनवाई थी एक मौत की मस्जिद। ये मौत नहीं है, मौत है, ठीक है, मौत की मस्जिद। एंड ये आपको देखने को मिलती है mosque of Jamali Kamali, late fifteen twenties में से बिल्ड करा गया था। Do not worry at all, UPSC is not at all interested to portray these things.
यूपीएससी को कई लोग थोड़ा सा बायस्ड इसलिए भी कह देते हैं, मंदिरों के बारे में तो कई बार यूपीएससी चौसठ योगिनी कि उसका स्ट्रक्चर पार्लियामेंट से लिया गया कि नहीं लिया गया, ये सब तो बहुत पूछ लेता है। मॉस्क के बारे में, किसी गुरुद्वारे के बारे में नहीं पूछता। लेकिन कोई बात नहीं, आए क्वेश्चन तो हमें तो प्रिपेयर करके रखना है, क्योंकि एनसीईआरटीज को तो हमें अच्छे से घोट कर पीना ही है। उसके बाद हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन और कंसोलिडेशन खिलजीज और तुगलक के टाइम पर कैसा रहा। अब देखो, आप कहोगे कि सर खिलजीज और तुगलक के टाइम पे ही हम ये कंपैरेटिव एनालिसिस क्यों कर रहे हैं? आपने तो हमें कंसेप्ट सख्त सल का बताया था ना, स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोधी। कोई बात नहीं, हम कंपैरेटिव एनालिसिस सबका करेंगे। एनसीईआरटी पेश कर रहा है ये एनालिसिस हमें खुद से, आप चाहो तो किसी को भी कंपेयर कर लो। अब जैसे इसने डिफरेंस दे रखा है, कहां गया ये अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक। अब आप कहोगे जलालुद्दीन खिलजी या कोई और तुगलक में क्यों नहीं दे रखा? एनसीईआरटी की मर्जी। आप एक बार ही सारे रूलर्स के बारे में जान जाना, आप खुद भी एनालिसिस कर सकते हो। लेकिन मैं एक बात बताऊं, एनसीईआरटी में चीज दे, दे रखी है, चलो एज इट इज हम तो लर्न करेंगे, अभी हम डिस्कस भी करेंगे इसे। लेकिन ये एक पता है क्या हिंट मान लेता है यूपीएससी से कि अगर एनालिसिस और डिफरेंशिएशन और सिमिलरिटीज अगर इन दो लीडर्स में करा जा सकता है ना, तो फिर हम दिल्ली सल्तनत को पकड़कर या फिर दिल्ली सल्तनत और मुगल एम्पायर को पकड़कर इनके बीच में तो एनालिसिस का क्वेश्चन रख सकते हैं बच्चों के सामने। और यही चल रहा है प्रीलिम्स के अंदर पूरा का पूरा गेम आजकल सिंस 2018, 2018 से। डोंट वरी, ये चीज़ आप खुद सीख जाओगे। आप कभी भी एनालिसिस तब तक नहीं कर सकते तब तक आप जानो ना किसी को भी। अगर आपको राजू और रानी के बीच में फर्क पता लगाना है कि कितने अच्छे प्रेमी हैं, ताजमहल अगर इनको भेजो तो ये अंदर गो अंधेरे में लिखकर आएंगे कि नहीं आएंगे, हार्ट बनाकर तीर चलाकर उसके अंदर से कि राजू लव्स रानी और नॉट. तो पहले दोनों के बारे में पता तो होना चाहिए कि राजू कैसा और रानी कैसी है। यही चीज है। तो जानते हैं खिल, खिलजी तो तुगलक के टाइम पर एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा था। किंगडम की कंसोलिडेशन चलती चली जा रही थी और दिल्ली सल्तनत के जो लीडर्स थे, जो रूलर्स थे, वो अपने किंगडम को वास करते चले जा रहे थे। लेकिन इस चीज के लिए उनको भरोसेमंद गवर्नर और भरोसेमंद एडमिनिस्ट्रेटर भी चाहिए थे, क्योंकि अगर किंगडम एक्सपेंड हो रहा था, फॉर एग्जाम्पल कोई नॉर्थ वेस्ट रीजन में रह रहा है, कोई दक्षिण में रह रहा है, कब्जा दोनों के ऊपर कर लिया। फॉर एग्जाम्पल अलाउद्दीन ने जैसे कारा पे फतेह हासिल करी, देवगिरी पे फतेह फतेह हासिल करी और दिल्ली में बैठा हुआ था। अब रोज रोज जाकर कारा और देवगिरी में तो जाकर नहीं देख सकता ना, तो वहां पर उसको रिलायबल गवर्नर्स और एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए।
दिल्ली सुल्तानों का एक रवैया हमें यह देखने को मिलता है जब हम उनके एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन की स्टडी करते हैं कि एरिस्टोक्रेट्स, रिच रिच लैंडलॉर्ड्स या फिर चीफ्स को गवर्नर बनाने से बेहतर उन्होंने ये समझा, स्पेशली अर्ली अर्ली दिल्ली सुल्तान की अगर हम बात करें जो कि अर्ली ये स्लेव खिलजी और तुगलक के टाइम पर, जैसे इल्तुतमिश स्लेव डायनेस्टी का, इसने फेवर करा, इसने हाँ इसने इस चीज को इंपॉर्टेंस दी कि जो स्पेशल स्लेव्स हैं इनको खरीदा जाए मिलिट्री सर्विस के लिए। जैसे जलालुद्दीन खिलजी खरीद कर लाता है ना, जब वो कारा में अलाउद्दीन खिलजी को लेने जाता है मलिक कफूर को, मैंने दिखाया था लास्ट लेक्चर में आपको। और कितना, हाँ, और कितना वो एक बार बताओ, वो स्पेशल स्लेव था कि नहीं था उसका, वो रिलायबल था कि नहीं था बताओ? और उसकी मिलिट्री और उसकी मिलिट्री सर्विस में मिलिट्री सर्विस में यूज हुआ कि नहीं हुआ? अब ये वाली बात तुम में से उस जाहिल को, उस हरामखोर को नहीं पता होगी तुम में से जिसने उस रात को पद्मावत नहीं देखी, जो कि मैंने देखने के लिए कहा था, तो वो हरामखोर नहीं जानता होगा ये वाली बात। बाकी सब अच्छे बच्चे हैं, बाकी हरामखोर नहीं है। उन हरामखोर या उन हरामखोरनियों को नहीं पता होगी ये वाली बात जिनको मैंने बोला भी देखने के लिए, लेकिन उन्होंने नहीं बोली क्योंकि मुझे ये समझाना था ये वाली चीज़ आगे फ्यूचर लेक्चर में, ठीक है। तो सॉरी फॉर द गाली बट यू डिजर्व इट, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं बंदगान। इनको केयरफुली ट्रेन करा जाता था, हाँ, इसको अगर वो स्पेशल स्लेव खरीद कर लाया गया है और वो मिलिट्री सर्विस भी दे रहा है, लॉयल तो है लेकिन मिलिट्री सर्विस भी दे रहा है। याद है जब चित्तौड़ पे हमला करने वो जाते हैं तो वो आ, मलिक कफूर भी होता है, जब वो पहला पैमान बसता है कि यार वो अलाउद्दीन लाखों की सेना लेकर आक्रमण करने आ रहा है चित्तौड़ पर दिल्ली से, है ना। हाँ, ये जो स्लेव थे ना, इनको केयरफुली ट्रेन करा जाता था to man some of the most political important political offices in the kingdom. Man का मतलब ये होता है इनको अपॉइंट करा जाता था बहुत इंपॉर्टेंट ऑफिसेस में किंगडम में। जैसे आपने इस पूरी मूवी में देखा होगा अलाउद्दीन खिलजी का राइट हैंड रहता है, राइट हैंड रहता है मलिक कफूर। हम लोग क्योंकि हालांकि स्लेव की बात कर रहे हैं, लेकिन एक बार स्लेव का कंसेप्ट अगर यहां से निकाल दिया जाए तो अकबर का राइट हैंड होता है बीरबल। बीरबल खरीदा हुआ स्लेव नहीं था, मैं इसलिए मैंने बोला कि स्लेव के कंसेप्ट को यहां से निकाल दिया जाए। लेकिन आपको एक बात समझ में आ गई कि अकबर भी एक प्रकार से अगर बहुत सारी जगह पर रूल करता था, या मुगल में से या दिल्ली सल्तनत में से कोई भी रूलर था जिसको चक्रवर्तिन चक्रवर्तिन सुल्तान की तरह का रूल करना है, अकेला तो हर जगह जाकर हर कोई कुछ काम नहीं कर सकता ना। मेरे फाउंडेशन कोर्स में फॉर एग्जांपल तीस लाख बच्चे हैं, सबके मैसेज के रिप्लाई सबको चीजें मैं कर लूंगा क्या? मुझे स्टाफ अपना एक्सपेंड नहीं करना पड़ेगा क्या? एडमिन नहीं बढ़ाने पड़ेंगे क्या?
सारा काम मैं ऐसे कैसे कर लूंगा। Since they were totally dependent upon their master, सुल्तान इन पे ट्रस्ट कर सकता था, उन पे रिलाई कर सकता था, जैसे अलाउद्दीन खिलजी मलिक कफूर पे करता है, और बाद में मलिक कफूर ही सुल्तान बन जाता अलाउद्दीन खिलजी को मार के कुछ टाइम के लिए। सुल्तान को एडवाइस करा जाता था, एक जो स्लेव है, अगर वो, ध्यान से सुनना, सुल्तानों को यह समझाया जाता था, अर्ली सुल्तानों को, और ये चीज ना स्लेव खरीदना और स्लेव पे रिलाई करना, उनको मिलिट्री कमांडर्स बनाना, बंदगान, अभी हमने पूरा पढ़ा बंदगान। तो इनको ना इनके एडवाइजर्स एक बात पे मशवरा देते थे, क्या कहते थे, देखो मालिक, अगर आप एक स्लेव ऐसा खरीद कर लाते हो जिसको आपने ना पाला पोसा है और जिसको आपने ट्रेनिंग दो, प्रमोट करो, और अगर आपने जिम्मेदारी ले ली कि मैं लाइफ टाइम इसको देखूंगा, तो वो स्लेव ना आपके लिए एक चमकता हुआ किस्मत का सितारा होगा, जो कि इतना वर्दी होगा और एक्सपीरियंस्ड होगा कि वो आपका राइट हैंड बन सकेगा। ज्ञानी लोगों ने कहा है, मतलब सुल्तानों को समझाया जाता था हिस्टोरियंस के द्वारा, सुल्तान हम आपको एक बात बताना चाहते हैं, ज्ञानी लोग, पुराने लोग, संत महात्मा एक बात बोलकर गए हैं, एक काबिल और एक एक्सपीरियंस्ड खरीदा हुआ स्लेव वो एक सगे बेटे से ज्यादा लॉयल होता है, ज्यादा बेटर है। और उस जमाने में ये वाली बात पता है क्यों चल रही थी, ये चीज लिखने की जरूरत क्यों पड़ी? Hunger for throne, hunger for power, पूरे मेडिवल इंडिया में मोर देन 50% टाइम हमें ऐसा देखने को मिलता ही है, स्पेशली इस्लाम रूलर के टाइम पे, बेटे ने बाप को मारकर सुल्तान बनने की कोशिश करी। Do you agree और नॉट? इस वजह से बस एक बार अगर इस चैप्टर की नींव को पकड़ लिया, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इसका इतना बढ़िया है कि जिंदगी में सिर्फ एक ही बार प्रीलिम्स, एक ही बार मेंस और एक ही बार इंटरव्यू देना पड़ेगा। हमेशा हमेशा के लिए बच जाओगे इन किताबों से। फिर डायरेक्टली तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चे ही देखेंगे ये।
खिलजीज और जो तुगलक्स थे, इन्होंने बंदगान को यूज करना जारी रखा। अब मुझे एक बात बताओ, अगर आप 2017 के बाद के पेपर देखो अगर यूपीएससी यूपीएससी के, तो उसमें आपको देखने को नहीं मिलता कि बंदगान जो है वो कौन से एम्पायर के टाइम पे यूज करा गया, दिस टर्म डिनोट्स मतलब किसके लिए यूज होती है। मैं जैसा कि आपको हमेशा बताता रहता हूँ, एंशिएंट और मेडिवल के लिए एक चिट्ठा बना लो अपना टर्म्स का। इन टर्म्स का मतलब क्या है, ऐसे दो से तीन क्वेश्चन यूपीएससी के अलग से, अलग से इन द सेंस कि जिसमें इस टर्म का मतलब क्या है, वन टू थ्री फोर, या फिर किसी स्टेटमेंट की फॉर्म में बीच में एक स्टेटमेंट दे दी जाती है। दो से तीन क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलते हैं जो कि इजी बहुत होते हैं, लोगों लोगों को पता नहीं होते। छह नंबर तो फ्री के होते हैं, ये छह नंबर उनके लिए होते हैं जिन्होंने कंपाइलेशंस अपनी बहुत अच्छे से कर रखी हैं। तीन सौ पैंसठ दिन में जिसने मजे तो करे हैं, लेकिन जब सीरियस होना होना हुआ जिस सब्जेक्ट के लिए, उसके लिए वैसी रणनीति बनाई, तो छह नंबर का रिवॉर्ड तो यूपीएससी से मिलेगा आपको, पक्का मिलेगा, निसंदेह बेशक मिलेगा। इट ऑल्सो रेज्ड पीपल, नहीं, they also raised people of humble birth who were often their client to higher political positions. Client मतलब क्या? जो किसी की छत्र छाया में अभी तक पल रहा है, और अगर सुल्तानों को लगता है कि नहीं यार ये लॉयल है, ये हमारे किसी मिलिट्री चीफ का बेटा था, ये छोटा था जब उसके बाप को हमने युद्ध पर भेजा था, उनकी मृत्यु हो गई थी, हम पालेंगे इसे, हम इसके पालन पोषण की पालन पोषण की जिम्मेदारी लेते हैं। और इनको पॉलिटिकल पोजीशन भी बहुत अहम दी जाती थी। इनको अपॉइंट करा जाता था एज जर्नल्स और एज गवर्नर्स। अब ये वाली बात क्लियर हो गई कि जर्नल्स और गवर्नर्स के लिए जब इनकी दिल्ली सुल्तानों का एम्पायर एक्सपेंड कर रहा था, तो इनको जो इन्होंने क्यों एरिस्टोक्रेट या फिर लोकल चीफ्टेंस पे रिलाय करने से बेटर है कि स्पेशल स्लेव्स को और ऐसे लोग जो क्लाइंट थे इन पे भरोसा करना ज्यादा ज्यादा बेटर समझा। लेकिन इन सब के बावजूद भी हम गारंटी के साथ ये थोड़ी ना कह सकते हैं कि राजनीतिक माहौल में गर्मा गर्मी नहीं आई होगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रही होगी। क्यों नहीं रही होगी भाई? स्टेबल रूल चलाना तो मुश्किल उस टाइम पर था, क्योंकि हर कोई हर कोई ऐसा पर्सन था जिसकी आंखों में सत्ता की हवस दिखती थी।
उस मूवी में, पद्मावत में, जब अलाउद्दीन खिलजी पहली बार चित्तौड़ जा रहा होता है राजा रावल राजा रावल रतन सिंह से मिलने के लिए, तो याद है ना जब मलिक कफूर उसे तैयार कर रहा होता है तो वहां पर एक डायलॉग आता है कि इताअत खान दिल्ली का सुल्तान बनना चाहता है, तो वो थप्पड़ लगा देता है उसे जोर की, कहता है आसमान का हर एक सितारा चांद बनना चाहता है कफूर, लेकिन बन नहीं सकता। और सच में जब इताअत खान मारने की उसे कोशिश करता है, तो मैंने आपको दिखाया था उस दिन डायलॉग वो, तो वो क्या बोलता है, सुल्तान ऐसे ही थोड़ी ना बना जाता है, सुल्तान बनने के लिए कंधा और इरादे दोनों मजबूत होने चाहिए। स्लेव्स और जिनके क्लाइंट थे, ये अपने मास्टर से जनरली इतिहास ये कहता है कि लॉयल ही रहे हैं, लेकिन अगर ये लॉयल रहे तो जरूरी नहीं है इनकी वंश भी लॉयल रहे। बाप लॉयल था तो जरूरी नहीं कि बेटा भी लॉयल रहे, लेकिन सुल्तान जो थे, जब सुल्तान का बेटा सुल्तान बनता था तो वो सोचता था जो मेरे बाप के टाइम पे जो स्लेव और जो क्लाइंट्स लॉयल रहे हैं, इन्हीं के बेटों को मैं अपना स्लेव और क्लाइंट बनाऊंगा। नए नए सुल्तान के खुद के सर्वेंट भी हुआ करते थे। जब नया मोनार्क आता था तो वो ये देखता था कि पुराने और नए नोबिलिटी में ना क्लैश होते थे। क्यों? अब जैसे फॉर एग्जांपल एक दिल्ली सुल्तान का अलाउद्दीन का कोई बेटा है फॉर एग्जांपल, अब वो बड़ा हुआ, उसने देखा कि पुराने स्लेव और क्लाइंट के बच्चों को तो चलो मैं रखूंगा ही, लेकिन मेरे भी कुछ बचपन के दोस्त हैं, या मैं किसी को जानता हूं किस पे भरोसा है मुझे बचपन से, वो इतने अच्छे ओहदे का आदमी नहीं था लेकिन वो मेरा दोस्त था, मैं उसको अपने दरबार की शान बनाऊंगा, तो उसको दे दी कोई हाई पोजीशन। और क्योंकि अलाउद्दीन के टाइम पर वो काम कर चुके थे तो अलाउद्दीन के बेटे को भी लगेगा कि यार मेरे पापा के साथ ये खानदान वफादार रहा है, तो इनके खानदान के अब जो बच्चे, अब जो जनरेशन आई है, इनको इनको भी मैंने वो पोस्ट देनी है। लेकिन ओल्ड और न्यू नोबिलिटी, जो इनके दरबार में नोबल्स होते थे, जो इनके दरबार की शान होते थे, नए और पुराने जो खानदान के लोग चले आते थे, उनके बीच में क्लैश देखने को मिलता था। और कभी कभार वो क्लैश इस वजह से इतना गंभीर हो जाता था कि जो राजा की ज्यादा चमचागिरी, सुल्तानों की ज्यादा जो चमचागिरी करते थे, तो ये फ्रस्ट्रेशन में एक दूसरे को मारने के बजाय सुल्तानों को मार डालते थे कि लो ना रहेगा सुल्तान, ना रहोगे तुम नोबल, बहुत ज्यादा चाहिए बन रहे थे तुम उसके, सुल्तान ही जब नहीं रहेगा तो तुम क्या घंटा बांसुरी बजाओगे। अब सुल्तान मतलब जैसे अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, जो कि थ्रोन पर आकर बैठे अशप्रीत, और जिन्होंने दिल्ली सल्तनत में से एक डायनेस्टी की स्थापना करी, वो है सुल्तान। जो इनके कोर्ट पोएट्स, कोर्ट हिस्टोरियंस, याद है मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा था, क्रॉनिकलर्स, ये सब जो दरबार की शान है, जैसे अकबर के नवरत्न थे, बीरबल काम कर रहा है, कृष्णदेव राया के दरबार में तेनाली रामा काम कर रहा है, अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में आमिर खुसरो काम कर रहा है, ये सब नोबल्स हैं। नोबल्स वो लोग कोई भी हो सकता है जो कि मेरे बारे में इतिहास लिख रहा है, मेरे पिताजी के बारे में इतिहास लिख रहा है, मेरे को गाने से मनमोहित कर रहा है, बांसुरी सुना रहा है, एंटरटेन कर रहा है, नाच आना कर रहा है, मेरा मिलिट्री चीफ है, या जो मुझे सलाह दे रहा है कि एम्पायर को एक्सपेंड कैसे करो और और खत्म कैसे करो दुश्मनों को। अलाउद्दीन खिलजी जब आ, आ, उसमें आ, ये मूवी में जब वो आ, क्या नाम होता है उसका, राघव चेतन जब इसके दरबार में आता है, बांसुरी बजाता है, जब ये बुलवाता है मलिक कफूर से उसको, तो उसके कहता ना हम इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसको हम छीन नहीं सकते सिर्फ तुम्हारे टैलेंट को छोड़कर। तो अंगूठी उतार कर देखता है, आज से तुम हमारे दरबार की शान हो, बस बना दिया उसको नोबल। और फिर उसके साथ देखो जब वॉर एक्सपीडिशन वगैरह करता है तो घोड़े पे राघव चेतन लगातार कंधे से कंधा मिलाकर उसके साथ होता है मलिक कफूर और अलाउद्दीन खिलजी के साथ। इसलिए मैंने मूवी देखने को बोला था, ठीक है। अब दिल्ली दिल्ली के सुल्तान जो थे, ऑब्वियसली बात है अगर कोई वफादार लोग मिल जाएं तो भाई इससे बढ़िया बात उस टाइम पर क्या हो सकती है। क्यों? क्योंकि तख्ता पलट का जमाना चल रहा था। यहां पर तो दिल्ली के सुल्तान अपने सगे औलाद सगे खून के ऊपर विश्वास नहीं कर सकते थे। अभी जैसे हमने ऊपर पढ़ा slaves are better than sons, तो अगर इस जमाने में इनको अगर कोई हम्बल लोग, हम्बल पीपल मिल जाते थे ना, कोई लॉयल लोग मिल गए, तो दिल्ली के सुल्तान उन पे अपनी जान तक न्यौछावर कर देते थे कि ये अगर हमारे दरबार की शान है ना तो हमें ये चीज संभाल कर इसको रखनी है, इस पर्सन को, ये कहीं और जाए ना, क्योंकि ऐसे लोग कोहिनूर का हीरा हैं, ये बहुत मुश्किल से हमें प्राप्त मिले हैं, प्राप्त हुए हैं। लेकिन ये चीज ना, इनका इतना सपोर्ट करना, आ, आ, क्या कहते हैं ये नोबल्स वगैरह को दिल्ली के सुल्तानों के द्वारा, ये ना जो अमीर लोग थे उनके जमाने के जो कि पैट्रोनेज देते थे दिल्ली के सुल्तानों को, जब युद्ध हो जाता था तो अपनी सेना वगैरह देते थे, चंदा देते थे, तो और जो टैक्स देते थे, ये चिढ़ जाते थे। और पर्शियन ऑथर जो बड़े सारे हैं जिन्होंने हिस्ट्रीज, हम पढ़ चुके हैं तवारिख का मतलब हिस्ट्रीज जो लिखी जिन्होंने दिल्ली सुल्तानों के ऊपर, उन्होंने कई सारे दिल्ली के सुल्तानों को इस बात पर क्रिटिसाइज करा कि भैया लॉयल्टी के चक्कर में इन लोगों ने लो और लो जाति के लोगों को, लो कास्ट के लोगों को इन्होंने इतने हाई हाई ऑफिसेस दे डाले। लेकिन भैया दिल्ली के सुल्तानों के सामने उस टाइम पर चुनौती क्या थी, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, सगा बेटा सगा खून सगा नहीं है।
अगर किसी के साथ लॉयल्टी सेट हो रही है, वो मेरे लिए अपनी जान तक देने को कुर्बान है, मुझे क्या करना किसी भी जाति का हो यार, मुझे तो अपने एम्पायर को संभाल के रखना है, कंसोलिडेट करना है और एक्सपेंड करना है। इस चीज में जो मेरा साथ दे तो वो मेरा सगा है। ऐसा नहीं था कि दिल्ली के सुल्तान जो थे वो दिल से प्यार करते थे ऐसे किसी से, जो ऐसे इनको कोई लोग मिल जाते, नहीं, मतलब ही इंसान है, मतलब की दुनिया है, और वो आज की नहीं है, 2022 की, एंशिएंट टाइम से, प्री हिस्टोरिक टाइम से। कैनिबलिज्म का कंसेप्ट क्या कहता है एनवायरनमेंट के अंदर, कि सेम स्पीशी का, सेम स्पीशी सेम स्पीशी को कैसे खा लेती है, इंसान इंसान को कैसे खा लेते हैं, फ्रॉक फ्रॉक को कैसे खा लेता है। जब अपने सर्वाइवल बा-, बात आती है ना डार्विनिज्म के सर्वाइवल होता है फिटेस्ट थ्योरी पे, इंसान कितना भी मीन हो जाता है। सेम दिल्ली के सुल्तानों को इस टाइम पर लग रहा है भैया इससे बेटर कोई ऑप्शन नहीं है, तो वो कर रहे हैं, क्रिटिसाइज करना है तो करते रहो, सामने तो लिख नहीं पाओगे, हिस्ट्रीज में तो लिखोगे। और तुम, अ, अलाउद्दीन का वो अगेन पिक्चर से डायलॉग तो जानते ही हो, इतिहास क्या कहेगा खुसरो, और इतिहास वो कहता है फट, उसकी फट जाती है, कहता है इतिहास इसे वक्त का तकाजा कहेगा। सही फरमाया आपने। <laughs> और फिर वो जस्टिफाई करता है ना, क्या कौन होते हैं? हाँ मंगोल, मंगोल बिल्कुल आउटसाइडर एक्सपीडिशन होता है, ये तो कुछ भी नहीं है। अभी तमिलनाडु की एनसीईआरटी तो आने तो पूरा मंगोल के बारे में, मंगोल का लीडर कौन था, जिसका वो सर लाता है भाले पे रख के, वो कौन था, कौन सी आर्मी थी ये, मैं पूरा बताऊंगा उसके बारे में। मंगोलिया ऐसी वैसी कंट्री नहीं रही है। चंगेज खान का नाम तुमने सुना होगा, जिसको गंगेज खान भी कहते थे, उसका बहुत बड़ा पुतला लगा हुआ है मंगो, मंगोल में, मोटा सा था लेकिन उसने पूरी दुनिया नचा रखी थी। Officials of Sultan Mohammad Tughlaq, Sultan Mohammad Tughlaq ने अपॉइंट करा था आजीज खुम्मर को। ये एक देखना, हाँ मतलब ये वाली जो बात है ना कि लो लोगों को, लो हैसियत के लोगों को अपॉइंट कर दिया हाई ऑफिसेज में। ये एक वाइन बेचने वाला, क्या कहते हैं इसको, ठेके चलाने वाला था। फिरोज हजाम, ये एक बार बार था, हजाम मतलब ऐसे भी बार बार होता है। मनका तबाक, ये एक खाना बनाने वाला था बावर्ची। और दो गार्डनर लादा एंड पीरा, इनको बहुत ऊंची ऊंची पोस्ट दे दी थी। दोस्तों इसे नजरअंदाज मत करना, इनके नाम अजीज खुमर, फिरोज हजाम, भैया ये हजाम, कुक, माली, ये तुम्हारी नजरों में हो सकते हैं, लेकिन जिस दिन सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने इन्हें ये दर्जा दिया था अपने दरबार की शान बनाने का, ये तुम्हें प्रिलिम्स निकलवाने के लिए आज से इनकी इज्जत करना शुरू कर दो। ये तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट बंदे हो सकते हैं। Who were the nobles of the Sultan Mohammad Tughlaq? UPSC का पेपर ही अपने आप में एक फ्रस्ट्रेशन की तरह आने लगा है कि क्वेश्चन बैंक मेरे खत्म हो गए हैं तो मैं किसी भी हद तक जा सकता हूं पेपर बनाने के लिए। तुम क्या करोगे पेपर खत्म होने के बाद? क्रिटिसाइज ही तो कर लोगे। ये कहता है यूपीएससी का पेपर तो हमसे, जो कि मैं देख पा रहा हूं।
सौ एक सौ पांच नंबर का हमारा टारगेट नहीं है, हमारा टारगेट 150 प्लस मार्क्स है कि भैया अगर कल को कुछ भी बिगड़ता है करियर में तो सिर्फ प्रीलिम्स के मार्क्स के बेसिस पर ही इंस्टीट्यूट हमें हायर कर लें, कुछ बैकअप प्लान हो जाए बहुत बढ़िया सा कि वाह यार 2023 2024 के जब इतना टफ था, लोग ट्रिपल डिजिट कट ऑफ नहीं ला पा रहे थे, आपने डेढ़ सौ टच कर दिया। बिल्कुल पॉसिबल है यार, जरूरी थोड़ी ना उसके लिए छह अटेम्प्ट लगे। फिर फोर्टीन सेंचुरी का क्रॉनिकलर था Ziauddin Barani. He reported their appointment heads as a sign of the Sultan's loss of political judgment and his incapacity to rule. Ziauddin Barani as a historian ने सुल्तान मोहम्मद तुगलक के रूल को क्रिटिसाइज करा, यानी कि ये क्वेश्चन भी आ सकता है, सुल्तान मोहम्मद तुगलक के रेन के बारे में कौन से हिस्टोरियन ने लिखा, कौन से क्रॉनिकलर ने लिखा। एक तो आपको आंसर मिल गया जिया, जिया, जियाउद्दीन बरानी। और इसने क्या बोला, कहता है कि जो सुल्तान ने इनको अपॉइंटमेंट कर दिया जल्दबाजी में कर दिया, उन्होंने ध्यान से नहीं सोचा समझा परिस्थितियों को, और ये दिखाता है कि भैया तुमने अपने रूल के पैर में खुद ही कुल्हाड़ी मार ली, क्योंकि ऐसे भिखमंगे राह चलते लोगों को इंप्रेस होगा अगर तुम दरबार की शान बनाने लग गए तो कहां टिकेगी दिल्ली सल्तनत, कहां टिकेगा दिल्ली सुल्तान। अब इसका मतलब यहां पर ये क्वेश्चन देखो राइटर काम से एनसीईआरटी का, कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि बरानी सुल्तान को क्रिटिसाइज कर रहा है जबकि ये तो हिस्टोरियन था। ये इसलिए क्रिटिसाइज कर रहा है क्योंकि ये भी हाई क्लास और हाई कास्ट के स्टेटस में बिलीव करता है उस जमाने में, चौदहवीं शताब्दी में, तभी तो कर रहा है। इसको नहीं बर्दाश्त कि राह चलता भिखमंगा इंसान कुछ भी बन जाए, अच्छे खून का, अच्छे वंश का, अच्छे परिवार का आदमी बनना चाहिए नोबल, ये इसका मानना है। लेकिन देखो यही तो, यही तो डिफरेंस होता है एक रहम करने वालों में, क्रिटिसाइजर, एक क्रिटिसाइजर में और भिखमंगे में। तुम क्या कर पाए, तुम सिर्फ सजेशन ही तो दे सकते हो, लिख ही तो सकते हो। सुल्तान मोहम्मद तुगलक को जो करना था वो कर गया, और तुगलक ने ऐसा है नहीं कि इतिहास में नाम ने नाम नहीं कमाया। वो अलग बात है कि हमारा लेवल बढ़ने दो एनसीईआरटीज का तमिलनाडु का, तब हम पढ़ेंगे कि एक एक सुल्तान की सल्तनत कैसे ध्वस्त हुई, इसका सफाया कैसे हुआ, उसका सफाया कैसे हुआ। कहानी की तरह पढ़ोगे तो एक ही बार में याद हो जाएगा। आगे बात करते हैं। लाइक द, कुछ ऊपर तो रह तो नहीं गया, नहीं, सारी चीजें हमने कवर कर ली। लाइक द अर्लियर सुल्तान्स, खिलजी और जो तुगलक जो मोनार्च थे, जो लीडर्स थे, जो सुल्तान थे, इन्होंने बड़े सारे मिलिट्री कमांडर्स को अपॉइंट करा गवर्नर्स बनाने के लिए बड़ी सारी टेरिटरीज में, जिसको ये एक्सपेंड करते चले जा रहे थे, छीनते चले जा रहे थे, कॉन्क्वेस्ट करते चले जा रहे थे, जो कि हम ऊपर पढ़ चुके हैं।
इन लैंड को, इन लैंड को जो कि मिलिट्री कमांडर संभालते थे, जिनको अपॉइंट करा गया गवर्नर्स के तौर पर इन टेरिटरीज जो कि सुल्तानों की थी, इनको बोला जाता था इक्ता। ये वर्ड यूपीएससी में आ चुका है। और इनके होल्डर्स को बोला जाता था इक्तदार या फिर मुक्ति। जो ड्यूटी थी मुक्ति की, ऑब्वियसली बात है होल्डर कौन है, मिलिट्री कमांडर्स ही तो है। मिलिट्री कमांडर्स यानी कि आप ऐसा याद रखो, मिलिट्री कमांडर जो है वो गवर्नर है, और जो गवर्नर है वही मिलिट्री कमांडर है। जो लैंड ये होल्ड करके रखेंगे उसको बोले जाएगा इक्ता, और जो ये होल्डर हैं इसके, इसको बोला जाएगा इक्तेदार। जो ड्यूटी थी इक्तेदार बोल लो या मुक्ति बोल लो। अब अगर क्वेश्चन यूपीएससी देते ना in the context of medieval India, medieval history, या in the context of history of India, which among the following statements best describe the term mukti. अब उसमें से अगर एक ना उसने ऑप्शन दे दिया कि, uh, it refers to salvation to the path of God, 99% अनपढ़ आदमी वही मार्क करके आएगा, क्योंकि मुक्ति का मतलब तो होता है शरीर छोड़ देना, भगवान को प्राप्त हो जाना, वाहिगुरु को प्राप्त हो जाना, अल्लाह को प्राप्त हो जाना, मुक्ति मिल गई। पढ़ना पड़ेगा यार, मुक्ति का मतलब यहां पर वो वाला मुक्ति नहीं है कि शरीर ने, शरीर मुक्त हो गया, आत्मा त्रस्त हो गई। ड्यूटी जो थी मुक्ति की, जिनको लैंड दिया जाता था, अगेन मैं बोल रहा हूं आपको कितने टर्म देखने को मिले, मिलिट्री कमांडर बोल लो, गवर्नर बोल दो, इक्तेदार बोल दो, मुक्ति बोल दो। जो ड्यूटी थी मुक्ति की वो ये थी मिलिट्री कैंपेन चलाना। क्यों? क्योंकि ये मिलिट्री कमांडर थे सबसे पहले तो अपने अस्तित्व से, और लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना अपने अपने लैंड में जो कि इनको दिया गया है सुल्तानों के द्वारा, इक्तास इन लैंड में अपनी मिलिट्री सर्विस ये देंगे। और मुक्ति को क्या मिलेगा? मुक्ति जो है वो रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे इन लैंड से एज सैलरी। और ध्यान से सुनना, दिल्ली सल्तनत के टाइम पर खिलजी और तुगलक के टाइम पर ये एक व्यवस्था थी कि ये बोला जाता था मुक्ति को, तुम जो रेवेन्यू कलेक्ट करोगे अपने अपने लैंड से, अपने अपने इक्ता से, उसी रेवेन्यू से तुम अपने सोल्जर को पे करोगे। अब आप कहोगे ये वाली बात कुछ हजम नहीं हुई, इनको क्यों बोला जा रहा है? अभी तक तो इतिहास ऐसे ही चलता है ना, सारा रेवेन्यू कलेक्ट करो जिसको ऑफिशियल अपॉइंट करा गया है, दिल्ली सल्तनत के पास, दिल्ली सुल्तानों के पास दिल्ली में जाएगी सैलरी, वो सबको बांट देंगे। लेकिन खिलजी और तुगलक ऐसा क्यों करते थे? ऐसा इसलिए करते थे, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्यों करते थे ये? ऐसा इसलिए करा जाता था, जब तुम्हारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि तुम्हें किराया खुद भरना है, गार्ड को पैसे खुद देने हैं, पीजी वाले को खुद देना है, खाने की व्यवस्था खुद करनी है, बिजली का बिल खुद भरना है, बाइक में पेट्रोल खुद डलवाना है, तो तुम्हें घर वाले जब दिल्ली में मुखर्जी नगर करोल बाग में पैसा भेजेंगे तो तुम्हें उसकी कदर रहेगी, बचा बचा के तुम खर्च करोगे और सेविंग भी करोगे कि भैया तुम्हें खुद निकालना अपना। या दूसरे सेंस में इसको ले लेते हैं, घर वालों ने बोला कि तुम लड़की हो, हम तुम्हें दिल्ली भेज रहे हैं तैयारी करने के लिए, यूपीएससी प्रिपेयर करने के लिए, लेकिन हम तुम्हें फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं करेंगे, तुम्हें इंडिपेंडेंट बनने की अगर भूख है दिल्ली में जाओ, खुद अपना कमरा ढूंढो, खुद अपना गुजारा करो, खुद नौकरी करो, खुद कमाओ और खुद अपना तैयारी करके एक डेढ़ साल दो साल दे रहे हैं हम तुम्हें मैक्सिमम, तुम तैयारी करके कलेक्टर या फिर डीएसपी आईपीएस बनो, अगर नहीं बन पाए तो हम तुम्हारी शादी करवा देंगे। तो आपके ऊपर होगा क्या, आपके अंदर हरामखोरी नहीं आएगी कभी भी। You will be independent self responsible person. और तुम करप्शन के बारे में तो सोच ही नहीं सकते, क्या करप्शन भैया, इतनी सारी तो सैलरी देनी है, नहीं देनी तो वो छोड़ के चले जाएंगे, छोड़ के चले जाएंगे तो बाप बैठा तुम्हारा, वो पूछेगा दिल्ली में आकर क्या भाई ये घोड़े घुड़सवार वगैरह क्यों कम होते जा रहे हैं, आर्मी क्यों कम होती चली जा रही है, बुलाओ भाई उनको। वो बोलेंगे सर सैलरी नहीं दी चार महीने से, वो बोलेंगे गिलोटीन करो साले का, बुलाओ उसको, इसका सर धड़ से अलग कर दो, सैलरी नहीं दी तूने, इसका मतलब इसका मतलब तू करप्शन कर रहा है, क्योंकि लैंड तो तेरे को उतना ही दिया गया है और उतने ही ऑफिशियल तेरे को दिए गए हैं जितने तूने मांगे थे, और तूने कहा था मैं इतनी सैलरी निकाल लूंगा इस लैंड से। और होगा क्या फिर इसके बाद, एक और चीज बताता हूं और डेप्थ एनालिसिस किसकी लेकर जाता हूं। सैलरी तो चलो ये इक्तदार निकाल लेंगे, लेकिन जो पे करने वाले हैं ना इक्ता से, मतलब मान लो कोई फार्मर है, किसी को पे कर, मतलब जो टैक्स देंगे इक्तदार को, इन गवर्नर्स को, इन मिलिट्री कमांडर्स को, वो भी टाइम पे देंगे। क्यों? दिल्ली का सुल्तान इनकी चमड़ी उतार लेगा, ये टैक्स पेयर्स की चमड़ी उतार लेंगे वरना। तो समझ रहे हो, हर किसी का कंट्रोल हर किसी के ऊपर। सिमिलर टू, मतलब एक एग्जाम, एक एग्जांपल बता रहा हूं, यूपीएससी ने आईआरएस को रखा है और आईआरएस ने ये देखने के लिए रखा है कि कौन टैक्स पे कर रहा है। आईआरएस वाले हमारी चमड़ी उतार लेंगे अगर हमने टैक्स पे नहीं करा, और अगर उतनी कलेक्शन की जीएसटी अगर उनके पास नहीं, उनके पास नहीं गई तो नेता आईआरएस की चमड़ी उतार लेंगे। तो आईआरएस के ऊपर प्रेशर कि भैया इतना रेवेन्यू तो लेकर आना है, और हमारे ऊपर प्रेशर के टाइम से नहीं दिया तो वो छापा पड़ जाएगा। क्योंकि सुल्तानों को चलानी है सल्तनत, जिस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट को चलाना है देश, उन्होंने रखे हुए आईआरएस ऑफिसर सरकार ने, इन्होंने रखे हुए इक्तदार। हम टैक्स पेयर, ऐसी इक्तदार में जो लोग रह रही है, पॉपुलेशन रह रही है, वो टैक्स पेयर।
और इनके डिपार्टमेंट को अपनी सैलरीज को जो सैलरी वगैरह देनी होती है तो वो कहां से जाएगी? सिमिलर टू सेंट्रल गवर्नमेंट जो आईआरएस को सैलरी बांटती है, वो ये सैलरी बांटेंगे अपने सोल्जर्स वगैरह को। तो मुक्ति के ऊपर जो कंट्रोल था ना, वो बहुत इफेक्टिव था। क्यों? एक और चीज कर दी गई थी सुल्तानों के द्वारा। मुक्ति समझ गए ना, यही मिलिट्री कमांडर गवर्नर को ही बोला जा रहा है। अब तो अब तो कंफ्यूजन नहीं है इसमें। एक, इक्तदार बोलो, मुक्ति बोलो, इनके ऊपर कंट्रोल कैसे रखा जाता था? इनको यह बोला जाता था, देखो तुम लॉयल हो, तुमने पूरी जिंदगी मेरा काम करा, लेकिन सेम पोस्ट सेम रीजन में गवर्नर की पोस्ट, मिलिट्री कमांडर की पोस्ट तेरे बेटे को नहीं मिलेगी, उसको अपनी स्किल साबित करनी पड़ेगी। <coughs> क्योंकि उनको समझा दिया जाता था, शुद्ध शुद्ध हिंदी नहीं बोलेंगे, मतलब पर्शियन में या जो भी भाषा यूज होती थी, साफ शब्दों में समझा दिया जाता था उनको, ना ही ये खैरात है और ना ही ये जागीर। तो ये नहीं सोचना कि तुम्हारे बाद तुम्हारे बेटे को ये पोस्ट मिल जाएगी, नहीं। अब इससे क्या इंश्योर कर पाए दिल्ली के सुल्तान कि लैंड से जो रेवेन्यू आएगा और जो लैंड ऑफिशियल्स हो उनके अंदर कभी भी हरामखोरी ना आए, प्रोक्रेस्टिनेशन ना आए, वो ढीले ना पड़े। और बेटा कभी भी ये ना सोचे थे कि बाप की बनाई बनाई पोस्ट मिल जाए, बनी बनाई पोस्ट मिल जाएगी मुझे, नहीं। आईआरएस का बेटा कभी आईआरएस नहीं हो सकता। इसके अगर है तो बन जाएगी सारी पीढ़ियां, फिर सारी की सारी पीढ़ियां हो सकती है, क्या पता वो आईआरएस की जगह IAS हो जाए। लेकिन कुछ भी नहीं हुआ तो चपरासी भी नहीं होगा। And they were assigned iqtas, short period के लिए इनको दिए जाते थे और इनको शिफ्ट कर दिया जाता था। जा बे आज कारा जाके काम कर, आज देवगिरी जा, आज उज्जैन जा, आज बिहार जा, आज मगध जा, आज इधर जा। हालांकि टर्म यूज नहीं होती थी, बात बता रहा हूं बस मैं। दिल्ली जाओ, जहां बना जाओ, दक्षिण भारत में काम करो, उधर काम करो उत्तर में। ये प्रोसेस कैसा, जो सिविल सर्वेंट्स का ट्रांसफर होता है, एक ही जगह अगर पूरी एक ही डिस्ट्रिक्ट में अगर वो रह लिए तो तो फिर हर चीज जान जाएंगे, पूरी डिस्ट्रिक्ट शहरों पे नाचेगी, कब्जा कर लेंगे, रोडों का नाम बदल दिया, दीपांग दुबे मार्ग, दीपांग दुबे चौराया। These harsh conditions of service were rigorously imposed during the reign of Alauddin Khilji and Mohammad Tughlaq. अब देखो मैंने बोला था ना, मूवी में एग्जैजरेट करके दिखाया हुआ इतना बुरा नहीं था। ये सब क्या अपने फायदे के लिए कर रहा है कि प्रजा के फायदे के लिए कर रहे हैं दोनों? बताओ, अपने इनका कोई फायदा है इसमें? इफेक्टिव गवर्नेंस सिस्टम है कि नहीं? अगर लेना होता तो यही बोल देता सारी सैलरी मुझे ला के दे दो, बाढ़ में गई जनता, मैं तुम्हें सैलरी बांटूंगा।
तुम दिल्ली ला के रख दो पहले सारा कलेक्टेड अमाउंट, जो कि इससे पहले होता था इनके रूल से पहले। ये दोनों नहीं करते थे लेकिन ऐसा, इसलिए एनसीईआरटी इनके बारे में डिस्कस कर रहा है। अकाउंटेंट्स अपॉइंट करे जाते थे by the state to check the amount of revenue collected by the muqtis. बिल्कुल प्रेजेंट लाइफ से इसको जोड़ लो। तुम ट्रेडिंग करते हो, तुम इन्वेस्टमेंट करते हो, तुम्हारे पास बहुत सारा कहीं से पैसा आ गया, इतना टाइम किसके पास है, तुम्हें क्या पता कब क्या करना है क्या नहीं करना। तुम सीए रखो अपना, अपने पास सीए रखते कि नहीं रखते? यही है कि इनके अकाउंटेंट, यही उस जमाने के चार्टर्ड अकाउंटेंट है। और इस बात का खास तरीके से ख्याल रखा जाता था कि मुक्ति कलेक्टेड ओनली द टैक्सेस जो कि स्टेट ने प्रिस्क्राइब करे। ज्यादा नहीं लोगे बेटा तुम, ज्यादा नहीं, ज्यादा टैक्स मतलब क्या, तुम तो फिर स्टेट ऑफिशियल्स और स्टेट तक ज्यादा टैक्स तो पहुंचाते हो कि जिन्होंने उतना, ज-, अ, उन्होंने जितना बोला ऊपर की मलाई तुम खा लोगे नहीं। और यही चीज तुम देख लो, जनता जनता को पता होता है बजट आने के बाद किस साल की टैक्स स्लैब कितनी है, अगर हमारी इनकम इतनी तो हमें इतना टैक्स भरना है। कभी घर आके आपके कोई छापा मार के ये नहीं बोल सकता इससे ऊपर का टैक्स दे दो, नहीं। और उतने ही नंबर ऑफ सोल्जर जितने जरूरी, जरूरी हो। दिल्ली के सुल्तान प्रेशर नहीं डालते थे, यानी कि अगर मयूर को लैंड मिल रखा है इतना, ठीक है, और अरुणा के पास जो लैंड है वो है इतना, तो इसको दिए गए अगर 50 सोल्जर तो इसको दिए जाएँगे 15 सोल्जर लैंड के हिसाब से, दोनों के 50-50 नहीं होंगे कि हैसियत ही ना हो अरुणा और मयूर की कि इतना ज्यादा उधर उस अपने इक्ता से अपने लैंड से टैक्स निकाल पाए, फिर चमड़ी उतारी जाएगी दिल्ली जाकर, कोड़ों से मारा जाएगा लोहे वाले। As Delhi sultans brought the hinterland of the cities under their control, ये फोर्स करते थे उन चीफ्स को जिनके पास जमीन थी बहुत पुराने टाइम से, जिनको उस टाइम पे बोला जाता था सामंत। सामंत एरिस्टोक्रेट्स को फोर्स करा जाता था दिल्ली सुल्तानों के द्वारा और रिच लैंडलॉर्ड्स को कि तुम उछलोगे नहीं ज्यादा, तुम्हें हमारी अथॉरिटी माननी पड़ेगी। अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे जो अलाउद्दीन खिलजी का स्टेट था, जो उसका गवर्नेंस सिस्टम था, ये सिस्टम लेकर आता है एक असेसमेंट का और कलेक्शन का लैंड रेवेन्यू का, कि जितना ये लोकल चीफ्स और एरिस्टोक्रेट्स हमें रेवेन्यू भिजवाते हैं, क्या इनको इनसे ज्यादा प्राप्त तो नहीं होता? ये तो कहते हैं कि सर एक ही रुपया कमाई हुई इस महीने, तो क्या सच में ऐसा है? तो अलाउद्दीन खिलजी ने लैंड असेस करना शुरू करवाया और उसके बाद लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करना स्टार्ट करवाया अपने खुद के कंट्रोल में ऑफिशियल्स को भेज भेज कर। राइट्स जो था ना लोकल चीफ्टेंस का पहले कि वो अपनी जमीन पर टैक्स खुद से लेवाई कर सकते हैं, तो अलाउद्दीन खिलजी ने और तुगलक ने, मोहम्मद तुगलक ने साफ इनको बोल दिया अब ये तुम्हारा राइट छीना जा सकता है। तो उन्होंने बोला क्यों सर जी? उन्होंने बोला तुम बहुत ईमानदार हो, तुम थक गए होगे काम कर करके, हमने इसके लिए इक्तेदार रख लिया है।
मुक्ति रख ली है हमने इसके लिए, तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत जरूरी नहीं है, अब वो खुद आएंगे, वो देख लेंगे तुम्हारे लैंड से कितना टैक्स निकलता है, तुम क्यों झंझट ले रहे हो। यानी कि कहने का मतलब देख रहे हो, पावर से डिवॉइड कर दिया उनको, क्योंकि उनको पता था कि यार हम जाते हैं। और अभी हमने शुरू में ही पढ़ा था, पूरी कड़ी से कड़ी मिलाने की कोशिश करो, हमने शुरू में ही पढ़ा था ये तो सगे बेटों पे विश्वास नहीं करते थे, और इनको पता था ये किसी भी वक्त अगर लोकल चीफ्टन्स और एरिस्टोक्रेट्स अगर ज्यादा हावी हो गए, क्योंकि जो रेवेन्यू दे रहा है वो तो अपनी बात भी मनवाएगा, जो बिजनेसमैन किसी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करता है तो वो पॉलिटिकल पार्टी से एक्सपेक्ट करेगी कि भैया तुम मुझे चंदा, तुम मुझे धंधा दो, मैं तुम्हें चंदा दूंगा। बड़ी सारी पॉलिटिकल पार्टीज, तो पॉलिटिकल पार्टीज क्या होती है, जब पावर में आ जाती हैं तो पॉलिसीज उसी बिजनेस के, उसी बिजनेस मैन के हिसाब से बनाती हैं, ताकि उसको ज्यादा से ज्यादा फायदा हो, ज्यादा से ज्यादा जो टेंडर मिले वो उस कंपनी को मिले, क्योंकि वो मुझे चंदा दे रहे हैं, मैं उनको धंधा दे रहा हूं। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक की नजरों में यह चीज गलत थी। इन्होंने बोला हमारे पास लॉयल लोग हैं, इक्तेदार, मिलिट्री कमांडर, मुक्ति की फॉर्म में, हमें जरूरत नहीं है इनकी, क्योंकि हम जानते हैं चोरी करते हैं टैक्स की। सुल्तान के जो एडमिनिस्ट्रेटर थे वो जाते थे इनके लैंड को मेजर करने, जिसको कहते हैं ना जमीन का पट्टा होता है, पट्टा बनता है, और केयरफुली अकाउंट उनका मेंटेन करते थे। जो पुराने चीफ्टन, जो पुराने लैंडलॉर्ड थे, वो सल्तनत में रेवेन्यू कलेक्टर की तरह और एसेसर की तरह काम करने लगे। तीन तरह के टैक्सेस इंपोज करे जाते थे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे। कल्टीवेशन के टाइम पर जो टैक्स इंपोज करा जाता था उसको बोला जाता था खर्च, और ये कितना था? जितना एक किसान ने प्रोड्यूस करा है उसका 50%। दूसरा, गाय भैंस भेड़ बकरियां जो रखी गई हैं उन पे टैक्स। अब ये टैक्स कैसा? अगर तुम्हारे पास 100 बकरियां तो 5 हमारे पास पहुंचवा दो, 1000 गायें हैं तो 100 गाय हमारी। और हाउसेस पे टैक्स लगता था, प्रॉपर्टी टैक्स। हाँ जी, सेंट्रल लेवल पे दिल्ली के सुल्तानों के पास। और अगर आप पूछो टैक्स क्या होता था, तो जो आज होता है, टैक्स किस लिए चाहिए होता है सरकार को? देश चलाने के लिए, खर्चा करने के लिए। कुछ होते हैं रिकरिंग आइटम्स, कुछ होते हैं नॉन रिकरिंग। रिकरिंग हमने इकोनॉमिक्स में पढ़ा है। रिकरिंग मतलब जिन पे बार बार हर महीने सैलरी देनी है, हम आईपीएस IAS बन गए तो हमें सैलरी मिलेगी हर महीने, स्ट्रीट लाइटिंग, रोड की मरम्मत करवानी है। नॉन रिकरिंग वगैरह मतलब जैसे कभी कोई आपातकालीन हो गई देश में, कुछ हो गया, इंडिया जो डेवलपिंग कंट्री को किसी अपने पड़ोस की छोटी कंट्री जैसे नेपाल भूटान को फंड देना है, उनके अर्थक्वेक वगैरह आ गया, कुछ आ गया, तो ये पैसा एकदम से जाता है। तो it is important to remember that large part जो सब कॉन्टिनेंट के थे they remained outside the control of the Delhi Sultan. ऐसा नहीं था कि चक्रवर्ती थे, जी नहीं, अशोका नहीं थे ये। इसके अलावा भी मतलब वो ये कह रहा है आपसे, राइटर ये कह रहा है कि ऊपर वाली बात को देखकर आप इंप्रेस हो गए होगे, लेकिन अपने इंप्रेस, इंप्रेशन को थोड़ा सा रोको। ये बहुत ज्यादा दूर दराज के इलाके भी कंट्रोल नहीं करते थे, क्योंकि आसपास के इलाके कंट्रोल करने कितना मुश्किल होता होगा, इस बात से अंदाजा लगाने की कोशिश करो ना। देखो जरा, ये क्या जो हमने प्रोसेस पढ़ा जिसमें हमने इतनी देर लगाई, ऑलमोस्ट एक घंटा लगाया, ये इजी है क्या इतना कुछ प्रोसेस को देखना? लेकिन सोचो जरा, और ये तुम इससे मोटिवेशन लेने की कोशिश करो अलाउद्दीन खिलजी से। एक साल बेइज्जती हुई थी इस बंदे की, एक साल बेइज्जती कि सब जाहिल कहते थे, ये बोलता रहता था, कहते हैं अंदर, कहते थे सभा दरख्वास्त करी जाती है, जाओ सब लोग अपने अपने कमरे में, नहीं सुननी इसकी बात, ये क्या सजेशन देगा मैं। जमाना कभी किसी के लिए इजी नहीं रहा है, जमाना कभी किसी के लिए इजी नहीं रहा है, इसलिए बाबू सोना रोना रोना मत करा करो। एक साल उसने भी मेहनत करी, बन गया सुल्तान। और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर क्यों बोलते हैं? वो डिस्ट्रिक्ट का राजा होता है, तो तुम बन जाओ सुल्तान एक साल की मेहनत करके। जमाना कभी किसी के लिए इजी नहीं होता। और जिसको बने बनाए पकवान मिलते हैं, वर्ड यूज नहीं करूंगा मैं, रिकॉर्डिंग चल रही है, लेकिन वो बहुत बड़ा वाला होता है। ऐसे लोग कुछ नहीं कर सकते, ऐसे लोग कुछ नहीं कर सकते। It was difficult to control distant provinces like Bengal from Delhi. कितनी दूर है, है ना। अब वहां कोई अगर तांडव हो गया मंजुलिका जैसा, तो भाई गाने ही सुनते रह जाएंगे, आमी जे तोमा शुधु जे तोमा। तब तक तो पता चला बगावत होके तख्त पलट गया, वहां के गवर्नर को उठा उठा के फेंक दिया। And soon after controlling the southern India, पूरा का पूरा रीजन जो था वो इंडिपेंडेंट बन गया। यानी कि रीजन इनके हाथ से चले भी जाते थे। क्यों? दुश्मन तो इसी चक्कर में बैठा है ना कि आज मतलब जैसे मतलब आज कब्जा करा है। ब्रिटिशर्स, ब्रिटिशर्स की बात देख लो, ये हर जगह इंप्लीमेंटेबल होती है वाली बात। Modern Indian, modern Indian history में ब्रिटिशर्स की बात को देख लो। Second world war, first world war ने इतनी कमर तोड़ दी ग्रेट ब्रिटेन की, कहां कॉलोनी संभालने की औकात रह गई थी। तुम्हें क्या लगता है 15 अगस्त 1947 को ऐसी अपनी खुशी से आजादी देती? नहीं देता अगर विश्व युद्ध नहीं होते तो। पूरा स्ट्रक्चर आज हमारा ब्रिटेन का चल रहा होता, पूरा वर्ल्ड का वेस्टर्न। वो अलग बात है सुंदर सुंदर बीवियां मिल जाती मुझे, लेकिन ठीक है।
Even in Gangetic plain there were forested areas जो सल्तनत फोर्सेस जो थी वो उसमें घुस नहीं पाई। लोकल चीफ्टेंस ने अपना रूल स्टैब्लिश कर रखा था इन रीजन्स में। समटाइम्स जो रूलर्स थे जैसे अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक, वो इन रीजन्स में अपना कंट्रोल तो कर पाए, लेकिन this control was not long lasting, it only stayed for short duration only. Mongol जो थे, चंगेज खान बोलो गेंगेज खान बोलो आपकी मर्जी, उन्होंने ट्रांस ऑक्सियाना को इन्वेड करा नॉर्थ ईस्ट ईरान में 1219 में। आप मुझे इस लेक्चर के बाद ये बताओगे ये ट्रांस, ट्रांस ऑक्सियाना क्या होता है? और दिल्ली सल्तनत फेस करने को उनको मिली जब चंगेज खान की फोर्सेस बढ़ती चली आ रही थी। और मंगोल जो थे, मंगोल जो थे वो सबसे बड़ा मसला थे दिल्ली सल्तनत के लिए, स्पेशली, स्पेशली खिलजी सल्तनत के टाइम पे। और जो विजय प्राप्त करता है इनके ऊपर वो भी खिलजी सल्तनत ही करती है। सबसे ज्यादा नाक में दम भी उनके कर रखा था। और अलाउद्दीन खिलजी क्या बेहतरीन वॉरियर स्किल्स थी उस बंदे की, जो हरा फेंका मंगोलों को। मंगोलों का जो अटैक था दिल्ली सल्तनत का वो इंक्रीज हो गया अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पे और मोहम्मद तुगलक के टाइम पे। This force the two rulers कि उन्होंने, अच्छा याद रखना, अब देखो एनसीईआरटी प्रॉपर तरीके से लिखता नहीं है तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तुम लोगों को समझाना। This force the two rulers to mobilise a large standing army. इसको कहीं बच्चे मेरे फाउंडेशन कोर्स के आते समझ लेते हैं कि ये दोनों एक साथ मिल गए थे और इन दोनों ने अपनी आर्मी मिलाती थी। नहीं भाई, वो अलग जमाने का है, वो अलग जमाने का है, इन दोनों ने कभी नहीं देखा एज सच। कभी ये क्यों मिलाएँगे भाई अपनी आर्मी? ऑर्डर तो हमारा सख्त साल चलता है ना ऐसे। स्लेव जब खत्म हुआ तब खिलजी आई, खिलजी जब खत्म हुआ तब तुगलक आए, तुगलक जब खत्म हुआ तो सैयद, सैयद जब खत्म हुआ तो लोधी, और लोधी लास्ट इब्राहिम लोधी, इब्राहिम लोधी को मारने के बाद बाबर, बाबर के बाद मुगल एम्पायर बन गया। सिंपल क्रोनोलॉजी। तो ये एनसीईआरटी ने थोड़ा सा मतलब टोन में बस, मतलब टोन कह लो आप, क्या कह लो इसको यार, सुनने से तो देखो आपको ऐसे लगेगा एक निगाह में, अगर सरसरी निगाह से देखोगे कि this force the two rulers to mobilise a large standing army, क्या आपको लगेगा कि मंगोलों के खिलाफ दोनों साथ में खड़े हो गए होंगे, और पर्सन यहाँ पे नोट्स बना लेता है गलती से। डोंट वरी, उसी के लिए तो मेरे पास आए हो। इसलिए मैं ना ये ड्रामेबाजी नहीं करता कि पीपीटी से शॉर्ट में पढ़ाओ वो पढ़ाओ। जब इंसान को अल्टीमेटली पढ़नी ही किताब है तो कभी भी कोई डाउट आएगा तो रिकॉर्डिंग जब देखोगे तो हजार बार उसको रिवाइज कर सकते हो कि अच्छा इस पॉइंट के यार ये पैराग्राफ समझ में नहीं आ रहा, एक बार क्रॉस चेक कर लूँ क्या, कहीं गलती से नोट्स ना बना लूँ मैं इसके। तो चार महीने बाद क्या चार साल बाद भी अगर कोई देखे अगर इसको तो उसको पता रहेगा कि अच्छा यार मतलब यार ये वाली बात इन्होंने बता दी थी यहाँ पर, इस पैराग्राफ को अच्छा हुआ मैंने ये नोट बना ली, चल मैं इसको साइड से मार्जिन से काट देता हूँ मैं अपने नोट्स में, ये गलत, ये गलत मुझे इंटरप्रिटेशन हो गई थी मुझे कि दोनों रूलर्स ने साथ में खड़े हुए थे मंगोल के, नहीं जी, लेकिन मंगोल इनके लिए एडमिनिस्ट्रेटिव समस्या बहुत ज़्यादा थे।
और उस टाइम पर अलाउद्दीन खिलजी के सामने समस्या ये भी थी दोस्तों, क्या समस्या थी? और भी उनकी काफी कम थी, बहुत कम थी, मैंने आपको बताया भी था। पहले मुझे ये बताओ किस हरामखोर ने उस रात को पद्मावत नहीं देखी? जल्दी बताओ। गायब हो गई क्या यहाँ से? यस, अब लॉस्ट भी हो गई अभी। देखो चली भी जाती है। अब उस रात नहीं देखी तो अब देखने का कोई फायदा भी नहीं, अब कैसे देखोगे? Chieftains and their fortifications. Fortification आप जानते हो, बड़ी बड़ी दीवारें जिसपे सेना तैनात होती है दुश्मन को देखने के लिए। फोर्टीन सेंचुरी का एक ट्रैवल जो कि मोरक्को से आया था, आशिमा एंड अशप्रीत, बारहवीं क्लास में ट्रैवलर वाले चैप्टर में हमने इसको करा था जब तुम लोग बारहवीं में थे, याद है? इब्न बतूता और भी ट्रैवलर्स वाला चैप्टर हमने करा था पूरा का पूरा, है ना? तो अब वो टाइम आ गया तुम्हारे सामने कि मैंने बोला था कि बारहवीं क्लास की पढ़ो चाहे ना पढ़ो, छोटी क्लास की भी पढ़ लो तब भी क्लियर हो जाएगा उससे क्वेश्चन। इब्न बतूता फोर्टीन सेंचुरी का ट्रैवल था जो कि मोरक्को से आया था, अफ्रीका से, और ये एक्सप्लेन करता है that chieftain sometimes they fortified themselves in mountains, खुद माउंटेन्स में जाकर रहते थे बड़े बड़े पहाड़ों के बीच में, in rocky uneven and rut places, कभी कभार बैम्बू ग्रुप्स के अंदर भी। इंडिया में बैम्बू इतनी ज़्यादा गहरी नहीं होती, it is big, it several parts पर सो इंटरट्विंड कि कभी कभार आग भी अगर वहां पर लग जाए तो उसको अफेक्ट नहीं कर सकती, और ये बहुत स्ट्रांग होती है बैम्बू स्टिक्स। जो लोकल चीफ थे वो इन जंगलों में रहते थे, जो कि एक प्रकार से उनको नेचुरल प्रोटेक्शन देती थी ये बैम्बू की दीवारें, और ये अगर वो पहाड़ों पर रह रहे हैं तो अपने भेड़ बकरियों के साथ और अपने क्रॉप के साथ वो खुश थे, उनको पानी वगैरह भी मिल जाता था और रेन वाटर को वो कलेक्ट करना चाहते थे। तो इसलिए इनको पावरफुल आर्मीज के द्वारा हराया नहीं जा सकता था, क्योंकि जंगलों में भागने के, छुपने के रास्ते बहुत ज्यादा होते हैं। गोरिल्ला वॉरफेयर भी आप कर सकते हो, एंड आई होप आप सब लोग जानते हो कि गोरिल्ला वॉरफेयर क्या होता है। छुप छुप के आप आओ, एक बार अटैक करके निकल गए, फिर छुप गए जंगल का, क्योंकि आप जानते हो रास्ता, वो बाकी सब नहीं जानते हैं। तो who, uh, whoever was entering the forest they cut down the bamboos with specially prepared instruments, और इतना काटना उनको आसान भी नहीं था। यहां से एक बात मैं आपको बता देता हूं, एक बात मैं बता देता हूं अंकिता, आपको भी काम आ जाएगी एग्रीकल्चर में। आप हो गया अभी, हाँ ठीक है, ठीक, ठीक है, ठीक है, आपको भी काम आ जाएगी। देखो वैसे आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी एक बार, एक बार बस बता देता हूँ मैं। अ, ये कहाँ गया, हम्म, ये देखो, Its several parts are so intertwined that even fire cannot affect them and they are on the whole very strong. मैं एक बात बताऊं, जहां तक मेरी साइकोलॉजी कहती है, ये वाली लाइन ना कभी भी उठाकर किसी क्वेश्चन में आ जाएगी और यूपीएससी पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा क्रॉप है। और यूपीएससी आजकल ये चल करता है, चार ऑप्शन दे देता है, चावल, गेहूं, दाल, फलाना दाल, ये, और लोगों को लगता है ये ना करंट अफेयर का क्वेश्चन है अगर उसमें जीआई टैग लिखा हो उस क्वेश्चन में, लोगों को लगता है ज्योग्राफी का क्वेश्चन है अगर क्रॉप दे रखा हो तो। ये यहां से उठा के आ जाएगा और निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत मूर्ख यही सोचेंगे कि ज्योग्राफी का क्वेश्चन बनकर आ गया है। कि आपको पूछ लेंगे which among the following vegetation can be best describe which has several parts as intertwined and even fire can not affect its vegetation coverage. अब उसमें ऑप्शन अगर हो, सोचो जरा, शुगर केन एंड बैम्बू, यही वो मूर्ख होते हैं जो फंस जाते हैं, जो फिर आके कहते हैं भाई आता तो था, दो ऑप्शन के बीच में कंफ्यूज हो गया था। और मैं तुम्हें क्या बताऊं, तुम, तुम तो खुद पेपर दे चुके हो, तुम में से इतने सारे लोग दो ऑप्शन के बीच में जो लोग कंफ्यूज होते हैं, कहां निकलता है यूपीएससी का प्रीलिम्स, कहां निकलता है? कहते हैं लोग टिकी कराओ, कहां, कहां निकलता है? घर पे ही तो बैठे हैं ऐसे लोग सारे। मेरी इंट्यूशन बोल रही थी मुझे, तेरी इंट्यूशन ही बिठाएगी बेटा तेरे को चार साल और घर पे। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक के बीच में क्या डिफ-, अ, क्या सिमिलरिटीज और डिफरेंसेस थे इनके administration and as a ruler में, कहाँ कहाँ इन्होंने कब्जा करा, क्या करा क्या नहीं करा, सारी बातें हम जानेंगे। Thank you very much for discussion.